सरकार ने अभी कोपरा यानी गरी के गोले के ऊपर जो MSP है, minimum support price, जिसको हिंदी में न्यूनतम समर्थन मूल्य कहते हैं, उसको बढ़ा दिया है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये जो MSP टर्म है, ये जो MSP है, ये हम सब के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। MSP से रिलेटेड क्वेश्चंस UPSC में पूछे जाते हैं, UPPSC के सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, और ख़ासकर जो अभी अपकमिंग एग्जाम्स हैं UP RO ARO 2023 और UPPCS 2024, उसके लिए भी ये minimum support price बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि हमेशा news में रहता है। जो 2020-21 में फार्मर्स ने इतना बड़ा स्ट्राइक किया था, उसका मेन कारण भी minimum support price ही था। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Knowlified पर। चलिए शुरू करते हैं MSP. अब सबसे पहला सवाल है कि MSP होती क्या है। तो भाइयों दोस्तों, MSP जो होती है वो एक गारंटी होती है जो सरकार देती है किसानों को। दूसरा सवाल, भैया कैसी गारंटी होती है? तो MSP is a minimum price for any crop that the government consider as a remunerative for farmers and deserving of support. इसको सिंपल भाषा में समझते हैं। जैसे एक सैलरीड पर्सन होता है, एक नौकरी पेशा आदमी होता है, वो पूरे महीने नौकरी करता है, पूरे महीने अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता है, फिर महीने के आखिरी में उसको उस महीने की तनख्वाह मिल जाती है, वेतन मिल जाता है, जिसको कि कहते हैं कि उसके लेबर के अगेंस्ट में उसको उतना पैसा मिल गया। ठीक है, तो अब यही चीज़ सरकार किसानों को कहती है कि अगर वो किसी फसल के ऊपर काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो उनको उस फसल के अगेंस्ट में एक मिनिमम पैसा तो मिलना ही चाहिए, ताकि जो किसान हैं उनको सपोर्ट किया जा सके, उनकी जीविका को सपोर्ट किया जा सके। ठीक है, तो MSP क्या है? MSP एक न्यूनतम मूल्य है जो कि सरकार गारंटी देती है किसानों को कि उनको उसके, उनके फसल के लिए, उनके किसी पर्टिकुलर फसल के लिए कम से कम उतना पैसा मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, तो in simple terms MSP is that minimum guaranteed rate at which government purchases crops from the farmers. तो सरकार कहती है कि अगर उस न्यूनतम मूल्य से ज़्यादा मूल्य पर बाजार उनके फसल को नहीं खरीद रहा है, तो सरकार किसानों के फसल को कम से कम उस न्यूनतम मूल्य पर खरीद ही लेगी, ताकि किसानों को कुछ भी नुकसान ना हो। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। अब आगे समझते हैं कि गारंटी तो दे दी, अब ये जो किसी भी फसल की न्यूनतम मूल्य है उसको डिसाइड कौन करता है कि इस फसल की इतनी न्यूनतम मूल्य रहनी ही चाहिए? तो भैया इसको डिसाइड करता है the Commission for Agriculture Cost and Prices, जिसको शॉर्टकट में कहते हैं CACP। अब ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि who decides MSP। तो Commission for Agriculture Cost and Prices CACP decides MSP। ठीक है, अब ये जो CACP है ये एक अटैच्ड ऑफिस है Ministry of Agriculture and फार्मर्स वेलफेयर का, ठीक, अटैच्ड ऑफिस है। अब ये जो CACP है ये रिकमेंड करता है MSP कितनी क्रॉप्स के लिए, 22 क्रॉप्स के लिए। 22 क्रॉप्स के लिए ये MSP रिकमेंड करता है। और जो शुगर केन है, जो गन्ने की खेती होती है, गन्ने के फसल के लिए ये FRP यानी कि फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस को रिकमेंड करता है। तो CACP हमको याद रखना है, ठीक। अच्छा, अभी जैसा मैंने आपको बताया कि 22 मैंडेटेड क्रॉप्स हैं जिनके लिए कि CACP MSP रिकमेंड करता है। और जो तोरिया और डी हस्ड कोकोनट है, यानी जो नारियल होता है और जो तोरिया होता है, इसकी MSP को डिराइव किया जाता है। जो तोरिया की MSP है इसको डिराइव करते हैं मस्टर्ड की MSP से, और जो नारियल है इसकी MSP को डिसाइड करते हैं कोपरा, यानी कि जो गरी का गोला होता है उसकी MSP से। इसी कोपरा की जो MSP है उसको अभी गवर्नमेंट ने बढ़ाया है, ठीक है। तो अगर वैसे देखा जाए तो 22 टोटल मैंडेटेड क्रॉप्स हैं जिनके लिए कि MSP को रिकमेंड करती है CACP, ये बात हमको याद रखनी है, ठीक है। अब ये जो 22 मैंडेटेड क्रॉप्स हैं इसमें से जो खरीफ के फसल है उसकी 14 फसलें हैं, ठीक है, 14 हैं खरीफ सीजन की, 6 हैं रबी क्रॉप्स और 2 हैं अदर कॉमर्शियल क्रॉप्स। तो टोटल कितनी हो गई, 22, 14 खरीफ, 6 रबी और 2 कॉमर्शियल। अब ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि सबसे ज़्यादा जो MSP, MSP किस सीजन की फसल के लिए सबसे ज़्यादा रिकमेंड की जाती है, तो वो है खरीफ के सीजन के लिए, जिसके कितने क्रॉप्स हैं टोटल 14 क्रॉप्स हैं और 6 रबी की हैं और 2 कॉमर्शियल क्रॉप्स हैं, ये भी याद रखना है, ठीक है। अच्छा, अब होता क्या है कि जो CACP है वो तो रिकमेंड करती है, उसके बाद एक होती है cabinet committee on economic affairs, ठीक है। ये जो cabinet committee on economic affairs है ये यूनियन गवर्नमेंट की ये कमेटी होती है, ये फाइनल डिसीजन लेती है MSP के ऊपर, ठीक है, कि किस लेवल की MSP को मानना है, किस लेवल की MSP को हमको आ, किसानों को देना है, ठीक है। तो CACP रिकमेंड करती है और फाइनल डिसीजन होता है CCEA का, ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। अच्छा, अब ये जो CACP है ये कैसे डिसाइड करती है कि किसी भी फसल की जो minimum support price है, न्यूनतम जो मूल्य है, वो किस तरीके से डिसाइड करती है? भैया कोई सपने में तो होता नहीं है कि ऐसी हवा में कुछ भी डिसाइड कर दिया कि चलो भैया इस फसल को हम इतने रुपए किलो बेच देते हैं, इस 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 फसल को हम इतने रुपए किलो खरीद लेते हैं, ऐसे हवा में नहीं होता है। CACP का एक सेट क्या है, फॉर्मूला है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले के तीन पार्ट्स हैं, एक है A2, एक है A2 plus FL और एक है C2, ठीक है।
तो जो A2 है ये क्या होता है, A2 को, A2 में वो सारे <coughs> कॉस्ट को इंक्लूड किया जाता है जो कि एक किसान किसी भी फसल को उगाने में अपनी जेब से खर्च करता है, ठीक है। तो वो सारी जो पेड कॉस्ट हैं जो किसान अपनी जेब से खर्च करता है किसी भी फसल को उगाने में, उसको क्या कहा जाता है, A2 कहा जाता है। ये भी एग्जाम में आ जाता है कि A2 में कौन से फैक्टर्स को इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। तो all paid cost, paid cost में क्या क्या है, जो सीड्स के ऊपर खर्चा है, बीजों के ऊपर जो भी खर्चा है, जो फर्टिलाइजर्स के ऊपर खर्चा है, जो उसने कितनी मजदूरों को हायर किया है, पेस्टिसाइड्स को यूज्ड किया है, अगर उसने जो लैंड है उसको लीज पे लिया है, किराए पे लिया है, फ्यूल में, इरिगेशन में, तो जो खर्चे उसने अपनी जेब से किए हैं उन सबको A2 फैक्टर के अंदर इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। अब दूसरा होता है A two plus F L. F L का मतलब होता है फैमिली लेबर। तो इसमें क्या किया जाता है कि जो ये A2 वाली सारी की सारी कॉस्ट हैं ये इसको इंक्लूड कर लिया जाता है, प्लस जो उसका फैमिली का लेबर है, ठीक है। जैसे किसान की एक फैमिली में मान लीजिए पाँच छः लोग हैं, उन सबने अपने खेतों में काम किया है, तो उनके लेबर की भी तो कुछ कुछ कॉस्ट होगी, तो A two plus F L में उस लेबर को भी इंक्लूड कर लिया जाता है। फिर ये जो C2 है ये पूरा का पूरा एक comprehensive cost एनालिसिस है, comprehensive cost फैक्टर है, ठीक है, जिसमें जो ये A2 के सारे कॉस्ट हैं इनको भी इंक्लूड कर लिया जाता है, FL के A2 plus FL के भी सारे कॉस्ट को इंक्लूड कर लिया जाता है। इसके अलावा भी जो वो उसकी वर्किंग कैपिटल जो वो लगा रहा है उसके ऊपर जो एक इंटरेस्ट बनता है, या वो जो भी उसके फिक्स कैपिटल पे इंटरेस्ट बनता है, यानी जो उसकी लैंड है उसके ऊपर जो भी इंटरेस्ट बनता है, तो इन तमाम चीज़ों को क्या कर लिया जाता है, C2 में इंक्लूड कर लिया जाता है। C2 का मतलब हो गया comprehensive cost, ठीक है। तो ये तीन तरीके के प्रोडक्शन कॉस्ट हैं, ठीक। अब ये जो हमारी गवर्नमेंट है ये बेसिकली जो कंसीडर करती है वो करती है A two plus F L को, ठीक है, यानी कि जितना पैसा किसान ने फसल को उगाने में अपनी जेब से दिया प्लस जो उसकी फैमिली लेबर का कॉस्ट हुआ, इस कॉस्ट को वो इंक्लूड करके जो MSP है उसको डिसाइड करते हैं, ठीक। अब ये देख लेते हैं कि MSP के ऊपर अभी कितनी कमेटीज बनी हुई हैं, ठीक है। तो सबसे पहली जो MSP के ऊपर कमेटी बनी थी वो बनी थी L K Jha committee nineteen sixties में, ठीक है। इसी L K Jha committee ने सबसे पहले MSP को रिकमेंड किया था, तो MSP की फाउंडेशन L K Jha committee की रिकमेंडेशन के ऊपर ही हुई थी। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है कि MSP को सबसे पहले किस कमेटी ने रिकमेंड किया, L K Jha committee ने रिकमेंड किया, ठीक है। इन्होंने क्या क्या सजेशन दिए थे कि जो MSP है ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर बेस होनी चाहिए, पहला फैक्टर। दूसरा इन्होंने फैक्टर बताया था demand and supply situation, price trends in the market और इम्प्लीकेशंस फॉर द कंज्यूमर, <clears throat> मतलब जो किसानों से खरीद रहा है कंज्यूमर, ठीक है, या जो बाजार से कंज्यूमर खरीद रहा है उसके पॉकेट का भी ध्यान रखना है जब भी हम MSP को डिसाइड करते हैं। तो इन्होंने ये सारे के सारे फैक्टर्स बताए थे MSP को डिसाइड करने के लिए। उसके बाद फिर ये एम एस स्वामीनाथन कमेटी बनी। आप एम एस स्वामीनाथन की फोटो आप देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा सेलिब्रेटेड, अ, हमारे, अ, कृषि के क्षेत्र में इंसान है, अ, एम एस स्वामीनाथन जी। तो इन्होंने अपनी रिपोर्ट को कब सबमिट किया, 2006 में। और इन्होंने ये कहा कि जो MSP है ये C two plus fifty percent होना चाहिए। सी टू यानी comprehensive cost on any any product plus fifty percent, ठीक है। तो M S, this means MSP should be fifty percent more than the comprehensive cost of the production, ठीक है। इन्होंने ये भी कहा कि जो MSP है उसको किसी भी फसल को बोने से पहले, उसकी सोविंग सीजन से पहले ही अनाउंस कर देना चाहिए। और एम एस स्वामीनाथन जी ने एक चीज़ और कही थी कि MSP government के ऊपर लीगली बाइंडिंग होनी चाहिए। ये लीगली बाइंडिंग क्या चीज़ है, इसको अभी हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखते हैं जो हमारी तीसरी कमेटी है वो है Ramesh Chand कमेटी, जिसने अपनी <coughs> रिपोर्ट कब दी, 2015 में दी। और इन्होंने कुछ और फैक्टर्स को इंक्लूड किया, जैसे terms of trade, inter crop price parity, global, uh, global prices competitiveness, इन्होंने इन सब चीज़ों को भी इंक्लूड किया और ये रिकमेंड किया कि जो MSP है वो comprehensive cost plus ten percent, ten percent उसका कॉम्प्रिहेंसिव कॉस्ट का और उसमें ऐड करके इतना MSP होना ही चाहिए, ठीक है। ये Ramesh Chand कमेटी थी। तो तीन कमेटीज़ के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अच्छा, एक टाइमलाइन हम MSP की देख लेते हैं। तो बिफोर 1947 आपको पता है यहाँ पर अंग्रेजों का राज था, उन्होंने हमारी कृषि को बहुत ज़्यादा बर्बाद कर दिया था, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, 1957 में सबसे पहले एक कमेटी बनी, the food grain inquiry committee, ठीक है। ये फूड ग्रेन इंक्वायरी कमेटी 1957 में इसलिए बनाई गई थी कि जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम को, उनके जो इनकम का ये इशू है इसको एड्रेस किया जा सके, कुछ उसमें सुझाव दिया जा सके ताकि जो फार्मर्स हैं उनके, अ, इनकम को बढ़ाया जा सके। फिर 1964 में, अ, फूड ग्रेन प्राइस कमेटी, जो L K Jha Committee थी, ये ब-, एम, ये बनाई गई और इसने MSP को रिकमेंड किया, MSP के लिए पुश किया, ठीक है। जो L K Jha Committee है इसको फूड ग्रेन प्राइस कमेटी भी कहते हैं, ठीक है। सबसे पहली बार फिर <coughs> MSP अनाउंस हुआ 1967 में। 1967 में सबसे पहला MSP आया और उसके बाद क्या हुआ कि जो ये फूड ग्रेन प्राइस कमेटी थी इसको रिप्लेस किया CACP ने 1985 में, ठीक है। तो CACP कब बनी? 1985 में। तो ये हमारी MSP का क्या है, एक टाइमलाइन है। अच्छा, अब एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये जो MSP है, क्या ये फार्मर्स का लीगल राइट है? यानी कि गवर्नमेंट अगर एक बार MSP अनाउंस कर देती है किसी भी फसल के लिए और उस प्राइस पे अगर वो फार्मर से नहीं खरीद रही है, फार्मर्स के प्रोड्यूस को नहीं खरीद रही है, तो क्या फार्मर्स इस चीज़ के लिए कोर्ट में जा सकते हैं, गवर्नमेंट को कोर्ट में लेके जा सकते हैं? तो इसका जवाब है नो, ये MSP फार्मर्स का लीगल राइट नहीं है। इवन जो 2020-21 में जो फार्मर एगिटेशन इंडिया में हुआ था, जो किसान आंदोलन हुआ था, उसमें किसानों की मेन मांग ही यही थी कि जो MSP है उसको हमारा लीगल राइट बनाया जाए, ठीक है। लेकिन एज ऑफ नाउ जो स्टेटस है वो यही है कि फार्मर्स जो हैं वो MSP को डिमांड नहीं कर सकते हैं। As a matter of rights farmers can not demand for MSP, ठीक है। तो और गवर्नमेंट का भी अभी तक स्टांस यही है कि उसने MSP को लीगल राइट नहीं बनाया है। बहुत सारे रीजंस को गवर्नमेंट बताती है, लेकिन वो गवर्नमेंट यही आ, कहती है कि हम इसको लीगल राइट नहीं बना रहे, लेकिन हमारी कोशिश यही रहती है कि हम फार्मर के प्रोड्यूस को MSP से MSP पर ही खरीद लें, MSP की दर पर खरीदें, ताकि फार्मर्स को नुकसान ना हो, ठीक है। तो दोस्तों ये था सारा का सारा MSP के बारे में। अगर MSP से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चंस एग्जाम में आता है तो यही सारी जो हमने अभी चीज़ें डिस्कस करी हैं इन्हीं से आएगा 99.99%, ठीक। अगर आपको ये पूरा का पूरा मटेरियल पीडीएफ के फॉर्म में चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहाँ से आपको मिल जाएगा पीडीएफ। और दोस्तों हमको सपोर्ट ज़रूर कीजिए ताकि हम मोटिवेटेड रहें और आपके लिए ऐसे जो परीक्षा उपयोगी वीडियोज हैं वो बनाते रहें। सपोर्ट कैसे करेंगे भाइयों, दोस्तों, बहनों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि हमारा भी हौसला बुलंद रहे। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए स्टे Knowlified.